इतना मुलायम और tasty Puri बन करके तैयार होता है कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को यह नाश्ता बहुत पसंद आएगा। बनाना भी इसे बहुत ज़्यादा आसान है। एक बार इसे बना करके आप फ्रिज में रख सकते हैं कम से कम दो से तीन दिन के लिए। बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है। कभी भी छोटी मोटी भूख लगे तो फटाफट से इसे फ्राई कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। masala Puri बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए सूजी। तो देखिए मैं यहाँ पे आधा कप सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ। masala Puri बनाने के लिए जो सूजी इस्तेमाल होती है वो बारीक वाली सूजी इस्तेमाल होती है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो मिक्सर के जार में डाल करके सूजी को एकदम बारीक पीस ले। अब इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ कप गर्म पानी। पानी का इस्तेमाल आप ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें, उतना ही पानी ऐड करें जितना में सूजी अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। मैं कप से आधा कप सूजी का इस्तेमाल की हूँ तो उसके हिसाब से वन फोर्थ कप गर्म पानी का इस्तेमाल की हूँ। अगर आप कटोरी से सूजी को नापते हैं तो थोड़ा थोड़ा सा गर्म पानी डालें, अच्छे तरीके से मिक्स करें और ढक करके छोड़ देंगे दो मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। यहाँ पे ले रही हूँ दो उबला हुआ आलू। आलू को सबसे पहले हम कद्दूकस करेंगे। आप ठंडा आलू या फिर गर्म आलू को कद्दूकस कर सकते हैं। बस याद रहे कि आलू में ज़्यादा बड़ी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, इसलिए हम आलू को कद्दूकस करेंगे। और आलू masala Puri बनाने के लिए हमें ज़्यादा आलू का इस्तेमाल नहीं करना है। तो देखिए मैं यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का आलू ली हूँ, इसको कद्दूकस कर ली हूँ। इसी के साथ ऐड कर देंगे थोड़े से मसाले। मसाले बहुत कम इस्तेमाल करें, इस बात का भी ध्यान रखें। एक चौथाई टीस्पून जीरा ऐड कर रही हूँ, एक चौथाई टीस्पून चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा कलौंजी और थोड़ा सा आप इसमें काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल करें। एक हरी मिर्ची बारीक कट करके डाल रही हूँ, थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, नमक ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार। आपको जितना नाश्ता बनाना है उसके हिसाब से आप नमक यहीं पे डालें, यानी कि एक ही बार में मैं इस नाश्ते में नमक डाल रही हूँ। नमक डालने के बाद इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। एक बार छोटा सा मिक्स हाथों से ज़रूर से दे दे ताकि इसमें कोई भी गुठली हो वो अच्छे तरीके से मैश हो जाए। आलू मसाला बन करके तैयार हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे सूजी, जो हम सूजी को फूलने के लिए रखे हुए थे ना, बस सूजी को हम इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए सूजी कितना सॉफ्ट हो चुका है, जिस तरीके से मैदा का डो होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से सूजी हो जाता है। अब बाइंडिंग के लिए मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ गेहूँ का आटा। तो जितना मैं सूजी ली हूँ उतना ही गेहूँ का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो मैदा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन हमें तो देखिए मैं यहाँ आधा आटा पहले इस्तेमाल की हूँ, इसे अच्छे तरीके से मिक्स की हूँ, हाथों में चिपक रहा था तो पूरा आटा एक ही बार में मैं यहाँ इस्तेमाल कर दूंगी, यानी कि आधा कप बस गेहूं का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। आटा को अच्छे तरीके से इकट्ठा कर लेंगे। अभी तक आटा गूंथने में मैं थोड़ा सा भी तेल का इस्तेमाल नहीं की हूँ, तो इस स्टेज पे मैं इसमें ऐड करूंगी एक छोटा चम्मच तेल। ज़्यादा तेल का इस्तेमाल ना करें, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। और जब आप तेल इस्तेमाल कर रहे हैं तो सबसे पहले हाथों को धो करके साफ कर ले, उसके बाद फिर से आटा गूंथे। इससे होता यह है कि हाथों में बिल्कुल भी आटा चिपकता नहीं है। लीजिए आटा अच्छे तरीके से लग चुका है। अब हाथों में लगा लेंगे थोड़ा सा सूखा मैदा या फिर सूखा आटा। अब हाथों में थोड़ा सा मैदा लगाने के बाद जिस तरीके से Puri की लोई बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हम इसकी लोई बनाएंगे।
तो इस तरीके से मैं यहाँ तीन लोई बना ली हूँ। अब इसे मैं बेल करके भी दिखा दे रही हूँ। सबसे पहले लोई को थोड़ा सा सूखे मैदे से आप डस्ट कर लें, यानी कि सूखा थोड़ा सा मैदा लगा लें ताकि बेलते समय पूरी चकले पे या फिर बेलन पे बिल्कुल भी ना चिपके। और इस तरीके से घुमाते हुए बस हम पूरी बेल लेंगे। मैं यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा साइज़ में पूरी बना रही हूँ। आप चाहें तो छोटे साइज़ में भी पूरी को बना करके तैयार कर सकते हैं। पूरी को ना ही हमें ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है। जिस तरीके से घर में रोटी बनाते हैं ना, उसी थिकनेस का आप पूरी बेल करके तैयार करें। और एक ही बार में ज़्यादा पूरी ना बेले एक एक पूरी बेलते जाए और फ्राई करते जाए। तो देखिए मैं यहाँ पे दो पूरी आपको बेल करके दिखा दे रही हूँ। देखिए बहुत आसानी तरीके से ये बेला जाता है। और देखिए इस तरीके से मैं यहाँ दो पूरी बेल करके तैयार कर ली हूँ। अब चलिए अब बारी आती है इन्हें फ्राई करने की। पूरी को बेलते समय ही मैं तेल को गर्म करने के लिए रख दी हूँ और देखिए तेल अच्छे तरीके से अब गर्म हो चुका है। सबसे पहले एक छोटा सा टुकड़ा डाल करके तेल में देखें, देखिए तेल में कितने अच्छे तरीके से झाग आ रहे हैं, यानी कि बबल्स आ रहे हैं तो अच्छे तरीके से तेल जो है गर्म हो चुका है। पूरी को तेल में डालेंगे और इस तरीके से तुरंत ही पूरी को तेल में डिप करें। इस तरीके से पूरी बहुत ही फुली फुली सी बन करके तैयार होती है। इस आलू masala Puri को फ्राई करने में आपको एक मिनट का भी समय नहीं लगेगा। इस बात का ध्यान रखिएगा, तेल को अच्छे तरीके से गर्म करें और हाई फ्लेम पे पूरी को हम फ्राई करेंगे। और देखिए इसको पलटने के बाद दूसरी साइड से भी हम पूरी को पलट लेंगे और देखिए कितना प्यारा सा कलर आया हुआ है। एक पूरी हमारी फ्राई हो चुकी है, दूसरी पूरी को भी मैं फ्राई करके आप लोगों को दिखा देती हूँ। पूरी को आप तेल में डालें और करछी से पूरी को आप हल्के हाथों से दबा दें। इस तरीके से पूरी हमारी सारी फुली फुली पूरी बन करके तैयार हो जाती है। और देखिए मैं आपको करीबन तीन से चार पूरी फुला करके दिखाऊँगी ताकि आप बहुत आसानी तरीके से बेझिझक इस नाश्ते को बना सकें। और देखिए इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारी पूरी को फ्राई कर रही हूँ। देखिए कितने फटाफट से और सारी पूरी हमारी फुली फुली बन रही है। बस छोटी सी टिप है, उसे ध्यान में रखिएगा, तेल को अच्छे तरीके से गर्म रखें, हाई फ्लेम पर पूरी को फ्राई करें। छोला भटूरा आप बहुत बार खाए होंगे तो एक बार इस पूरी को बना करके देखिएगा, जिस तरीके से भटूरा एकदम नरम और सॉफ्ट होता है ना, बिल्कुल उसी तरीके से ये पूरी फ्राई होती है। और देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं यहाँ पे चार से पाँच पूरी फ्राई कर ली हूँ। देखिए कितना सॉफ्ट बन करके तैयार हुआ है, तोड़ करके भी दिखा रही हूँ। देखिए अंदर से ये नाश्ता बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, अचार, चटनी या फिर दही के साथ ये पूरी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। सफ़र में भी इसे अचार के साथ लेके जा सकते हैं। तो मैं इसके साथ रायता सर्व की हूँ तो रेसिपी पसंद आई हो, मैं आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।